Hey everyone, this is Gaurav, welcome to Granth Education. आज की वीडियो का टॉपिक है how to draft a will by Hindu in favour of family. एक हिंदू पर्सन अपनी विल को किस तरीके से draft कर सकता है, किसके फेवर में, अपने पूरे family मेंबर के फेवर में। आज की वीडियो में हम इस विल को draft करना सीखेंगे। जब भी कोई Will draft करोगे सबसे पहले आप लिखोगे this is the last will of mine. ये क्या है, विल मेरी लास्ट है। उसके बाद जो इस विल को बनवा रहा है वो यानी टेस्टेटर की कंप्लीट डिस्क्रिप्शन दोगे, यानी उसका नेम क्या है, सन ऑफ किसका है, एज क्या है उसके एट प्रेजेंट, और उसके बाद वो कहाँ का रहने वाला है, वो कंप्लीट डिटेल दोगे। उसके बाद आपने लिखा कि ये विल बनाई है, किस डे को बना रहे हो, उस दिन डेट क्या है, मंथ क्या है, ईयर क्या है और प्लेस क्या है, वो मेंशन कर दोगे। उसके बाद आप लिखोगे जो ये विल बना रहे हैं वो कैसे बना रहे हैं, वॉलेंट्री बना रहे हो और साउंड स्टेट ऑफ माइंड में बना रहे हैं। टेस्टेटर ने ये लिख दिया। उसके बाद आएगा रिसाइटल पार्ट, जो कि हमारे विल में एक शॉर्ट समरी है, एक शॉर्ट स्टोरी बताएंगे इस विल को बनाने का ऑब्जेक्टिव क्या है। हमने लिखा फर्स्ट पॉइंट के अंदर टेस्टेटर कहता है कि मैंने एक रीजनेबल एज अटेंड कर ली है, यानी फॉर एग्जांपल वो 70 से 80 साल का हो चुका है और वो अब बीमार रहता है और जिसकी वजह से वो अनस्टेबल है। सेकंड पॉइंट में लिखा उसने पूरी लाइफ टाइम में ना टेस्टेटर ने कह रहा है कि मेरे पास मूवेबल और इमूवेबल प्रॉपर्टी है जिसका वो एब्सोल्यूट ओनर है और उस प्रॉपर्टी को शेड्यूल के अंदर डिस्क्राइब कर दिया है। थर्ड पॉइंट में लिखा कि जो प्रॉपर्टी की बात कर रहे हैं ना उसके अंदर इंक्लूड है एंसेस्टर प्रॉपर्टी, यानी जो टेस्टेटर को एंसेस्टर की तरफ से भी प्रॉपर्टी मिली थी उसको भी इंक्लूड कर लिया है। और फोर्थ पॉइंट में हमने लिखा टेस्टेटर क्या चाहता है, टेस्टेटर ने डिसाइड किया कि ऐसी कोई अरेंजमेंट कर, करके जाऊं उसके मरने के बाद उस, उसके family मेंबर प्रॉपर्टी के पीछे लड़े नहीं, हर पर्सन अपना अपना जो प्रॉपर्टी के में उनका राइट है वो अच्छी तरह इंजॉय कर सके। फिर लिखा हमने नाउ आई डिक्लेयर डैट, क्या डिक्लेयर कर रहा है टेस्टेटर? टेस्टेटर कहता है आई रिवोक, मैं सारी की सारी इससे पहले जितनी भी मैंने विल बनाई थी या कोडिसल बनाया था उन सब को कैंसिल करता हूँ। सेकंड पॉइंट में लिखता है टेस्टेटर कि मेरी wife है जिसका नाम जो है वो आप इधर मेंशन कर दोगे, और एक बेटा है, बेटे का नाम इधर मेंशन हो जाएगा, और एक बेटी है उसका नाम इधर मेंशन हो जाएगा, और जो कि मेरे मरने के बाद, यानी टेस्टर कहता है मेरे मरने के बाद मेरी प्रॉपर्टी के वारिस रहेंगे, यानी इनको प्रॉपर्टी मिलेगी।
थर्ड पॉइंट में आपने लिखा कि टेस्टेटर कहता है कि मैं जो प्रॉपर्टी वन है वो किसको दे रहा हूँ, मैं अपनी वाइफ को दे रहा हूँ जो कि कंप्लीट एंड एब्सोल्यूट ओनर रहेगी। और प्रॉपर्टी टू किसको दे रहा हूँ, मैं अपने बेटे को दे रहा हूँ जो कंप्लीट एंड एब्सोल्यूट ओनर रहेगा। उसके बाद जो प्रॉपर्टी सी थ्री है वो मैं किसको दे रहा हूँ, डॉटर को दे रहा हूँ, और वो भी कंप्लीट एंड एब्सोल्यूट ओनर इस प्रॉपर्टी की रहेगी। उसके बाद फोर्थ पॉइंट में टेस्टेटर लिखता है कि ऐसी कोई भी प्रॉपर्टी चाहे मूवेबल हो या इमूवेबल हो, जो कि, जो मेंशन करना मैं इधर भूल गया हूँ, या फिर इस मेरी डेथ से पहले अगर मैंने उस प्रॉपर्टी को अक्वायर किया है तो क्या होगा उस प्रॉपर्टी का, उन सारी प्रॉपर्टीज़ को इक्वली डिस्ट्रीब्यूट कर देना, इक्वली ट्रांसफ़र कर देना तीनों के अंदर, यानी वाइफ के अंदर, बेटे के अंदर और बेटी को, तीनों को दे देना। फिफ्थ पॉइंट में लिखा हमने कि टेस्टर कहता है कि इस विल को एग्जीक्यूट कौन करेगा, मेरा बेटा करेगा, माई सन। फिर आपने एंड कर दिया इन विटनेस वेयर ऑफ लिख के कि टेस्टर कहता है कि मैंने साइन कर दिया, कब कर दिया, जो डेट डेट अब मेंशन है, जो डेट ऊपर लिखी हुई है उस दिन मैं कर दिया। फिर टेस्टेटर के इधर सिग्नेचर आ जाएंगे। फिर उसके बाद लिखता है कि मैं ये साइन और एग्जीक्यूट कर रहा हूँ in the presence of witness, और विटनेस भी कहते हैं कि मैं हम साइन करें in the presence of testator. फिर टू विटनेस की कंप्लीट डिटेल आ जाएगी, नेम एड्रेस सब कुछ लिख के उसके बाद उसके उनके सिग्नेचर आ जाएंगे और फिर शेड्यूल ऑफ द प्रॉपर्टी आ जाएगा। Thank you for watching, hope you like my video. We meet another amazing video. Thank you.